नमस्कार दोस्तों, InFocus Civil Academy में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हम लोग RO/ARO की प्रिपरेशन के लिए डेली बेसिस पर हिंदी को कवर कर रहे हैं, जिसमें हम लोग न केवल प्री के लिहाज से बल्कि मेंस के लिहाज से सभी महत्वपूर्ण सेगमेंट्स को, चाहे वो आपके निबंध के लिए इंपॉर्टेंट कोटेशंस हो या फिर मेंस के लिए जो आपके ड्राफ्टिंग वाले पोर्शन में मुहावरे या प्रशासनिक शब्दावली पूछी जाती है उसकी तैयारी हो, और साथ ही जो हिंदी का पेपर होता है प्री और मेंस दोनों के स्तर को टच करते हुए हम लोग एक डेली प्रोग्राम चला रहे हैं, जिसमें उसको काफ़ी सारे लोगों के उसमें तमाम सारे कमेंट्स आए हैं और उसमें कई, कई सारे कमेंट्स ऐसे हैं जो कि सराहना करते हुए उन सभी को मैं धन्यवाद ज्ञापित करना चाहता हूं। लेकिन कुछ एक कमेंट्स उसमें जो है वो डाउट्स से रिलेटेड थे, तो उन डाउट्स पे आज मैं बात करने के लिए स्पेशली आया हूं। और चूंकि वो कॉमन डाउट्स थे, कई लोगों ने यहाँ वीडियोस के नीचे पूछे या फिर जो टेलीग्राम ग्रुप है उसमें उन्होंने डाले, तो उसका मैं मुझे ये समीचीन महसूस हुआ कि मैं उसमें एक वीडियो के माध्यम से उन सभी लोगों को अपना बात स्पष्ट कर दूं। कुछ एक प्रश्न जो सबसे ज़्यादा कॉमन है उनमें देखिए, सबसे पहली बात कि ये इसमें विशेषण विशेष क्यों नहीं दिया जाता है। अगला उसके देखते हैं तो संख्या बहुत कम है, केवल तीन ही तीन दिया जा रहा है, ऐसे कैसे कवर हो पाएगा भाई। तीसरा प्रश्न एक ये है कि कुछ जगह पर रिपीटिशन क्यों दिख रही है। और चौथा प्रश्न है कि पीडीएफ अगले दिन क्यों मिल रही है, जब वीडियो आता है उसके तुरंत बाद क्यों नहीं दे दी जाती। तो इन सभी प्रश्नों को बारी बारी हम लोग समझेंगे कि ऐसा मैं क्यों करता हूं या क्यों ऐसा हो रहा है। तो चलिए आप इसमें मेरा व्यू जान लीजिएगा, उसके बाद अगर आपको ये लगे कि मैं गलत हूं और मतलब आप अलग तरीके से कुछ चाहते हैं तो आप वैसा भी हमें उल्लेख कर दीजिएगा, तो फिर मैं उस पर पुनर्विचार कर लूँगा और आप लोगों की मांग के अनुरूप, इच्छा के अनुरूप ही हम लोग आगे बढ़ेंगे, ऐसा मेरा विश्वास है, ऐसी मेरी कामना है। और चलिए हम लोग पहला जो हमारा प्रश्न है कि विशेषण विशेष क्यों नहीं दिया जा रहा है। तो देखिए, विशेषण विशेष दरअसल एक ऐसा टॉपिक है, मुझे भी पता है कि वो प्री और मेंस दोनों में आता है, ठीक है, लेकिन विशेषण और विशेष एक ऐसा टॉपिक है जो भले ही कंफ्यूजिंग है, वो मैं जानता हूँ, उसमें प्रश्न भी लोगों को गलत होते हैं, ये भी बात सही है, लेकिन विशेषण विशेष एकमात्र टॉपिक है आपके हिंदी ऑब्जेक्टिव हिंदी का पेपर है उसमें, जो कि दरअसल कॉन्सेप्ट्स पे टिका हुआ है, वो आपके प्योर रटने वाली चीज़ नहीं है। जबकि बाकी जितनी भी चीज़ें यहाँ पे कराई जा रही हैं, चाहे वो ऐसे कोटेशंस हो, विलोम शब्द हो, अशुद्ध शुद्ध हो या वाक्यांश के लिए एक शब्द हो, ये सभी चीज़ें पर्यायवाची हो, ये सभी चीज़ रटने पे बेस्ड है। मतलब अगर आप इनको डेली डेली कवर करते हुए चलेंगे तो आपके एक मतलब अच्छा खासा भंडार आपके दिमाग में हो जाएगा और इससे आप परीक्षा निकालने की स्थिति में होंगे। तो उनको डेली डेली ही करना उपयुक्त है। परंतु जो चीज़ कॉन्सेप्ट्स पे टिकी है, अवधारणाओं पे टिकी है, उसके लिए अवधारणाओं की समझ जरूरी है। और उस समझ को विकसित करने के लिए मैं आपके समक्ष एक वीडियो के माध्यम से, एक दो वीडियो के माध्यम से मैं विशेषण विशेष से रिलेटेड सारे कंफ्यूजन, सारे डाउट्स क्लियर करने की कोशिश करूंगा। अभी देखिए काफ़ी समय है, तो उसमें ये आप इसके लिए निश्चिंत रहें। विशेषण विशेष पे इसके जो मतलब क्या होता है ये, और प्रविशेषण क्या होता है, इसके क्या पार्ट्स होते हैं, टाइप्स क्या क्या होते हैं, उन सभी को समझते हुए और उस पर हम लोग बात कर रहे होंगे। साथ ही जैसे आ, मुझे पता है कि कई लोग ऐसा भी पढ़ा रहे हैं, कई कोचिंग्स में ऐसा चल रहा है जो कि विशेषण से विशेष बनाने को उसको वो लोग रटवाते हैं। मेरा वहाँ पे ऐसा कोई इरादा नहीं है, मैं इन सब चीज़ों को रटवाने में नहीं पढ़ूंगा। उसकी कुछ एक ट्रिक्स होती हैं। दरअसल ये जो आपका विशेषण विशेष के जो भी प्रश्न होते हैं, जो भी इसके इतने इसके जितने भी मार्क्स हैं, वो दरअसल दो चीज़ों पे टिके होते हैं, एक कॉन्सेप्ट्स और दूसरा कॉमन सेंस। और वो कॉन्सेप्ट और कॉमन सेंस, इन दोनों को मैं बता दूंगा अपनी क्लास में, जिससे कि आप लोगों को इससे रिलेटेड कोई खास समस्या रह नहीं जाएगी। ये ज़रूर है कि हो सकता है एक में आप कहीं कंफ्यूज हो जाएं, एक कोई गलत कर बैठें, ये संभावना बनती है, लेकिन फिर भी आप कॉस्ट बेनिफिट के आधार पर देखेंगे तो उसके लिए आपको आठ दस पन्नों की किसी भी पुस्तक में आप देख लेंगे तो आठ से दस पन्ने केवल इसी पे होते हैं कि विशेषण को विशेष कैसे बनाया जाए। तो मुझे ये उपयुक्त नहीं लगता है कि आप उतना ज़्यादा समय उसमें दीजिए, और इसमें प्योरली आपका कॉमन सेंस, कुछ एक पहचानने की ट्रिक होती है वो मैं बता दूंगा आपको, और साथ ही उसके जो टाइप्स होते हैं विशेषण के, ये सारी चीज़ें अवधारणाएं वो बता दूंगा, जिससे कि आपको इसमें कुछ भी ऐसा नहीं है जो कि आपको डेली बेसिस पे दिया जाए। तो इसीलिए इसको हम डेली बेसिस पर नहीं देते हैं। डेली बेसिस में केवल जो प्योर रटने की चीज़ें होती हैं केवल उन्हीं को दिया जाता है। ठीक है, अगला जो प्रश्न है वो है कि इनकी संख्या बहुत कम है। तो संख्या बहुत कम है, वो केवल तीन तीन है। तो इस पर दो बातों में मैं अपनी बात रखना चाहूँगा। पहली बात कि जो संख्या कम है, इस पर मैंने ऑलरेडी एक वादा कर किया है कि जब जैसे ही आपकी ऐसी परीक्षा को लेकर कोई भी हलचल हुई, कोई भी सुगबुगाहट हुई कि इतने तारीख को आपका नोटिफिकेशन आने वाला है, तो फिर इसकी संख्या मैं अपने आप बढ़ा दूंगा। ठीक है, फिर ये तीन से पाँच भी हो सकता है, सात भी हो सकता है, ऐसे करके हम लोग बढ़ाते चलेंगे क्रमशः तरीके से। ठीक है, अब इसमें होता क्या है कि जो बहुत नए नए लोग होते हैं उनको ये तीन भी करना बहुत मुश्किल हो जाता है। और आप इसको केवल तीन ना देखिए, आपके लिए डेली आठ प्रोग्राम आते हैं। आठ प्रोग्राम में एक होती है कविता जो कि तीन चार लाइन की जो भी हो, उसको अगर आप हटा भी दें तो सात त्रिक इक्कीस, इक्कीस चीज़ें आपको रोज पढ़नी है। इक्कीस जो है मतलब शब्द हैं वो मान लीजिए आपको पढ़ने हैं, और इक्कीस में भी आप पर्यायवाची को देखेंगे तो पर्यायवाची तीन ही बहुत ज़्यादा है अगर आप डेली बेसिस पे उसको तैयार करते हैं तो। इक्कीस आपको ये रोज पढ़ने हैं। आप जब महीने का अगर देखेंगे तो महीने में आपका छब्बीस दिन आप रखिए, संडे अगर हटा दीजिए तो छब्बीस और गुणे इक्कीस कर दीजिए, तो आप खुद ही देख लीजिए कि आपका अच्छा खासा शब्द भंडार या फिर अच्छा खासा जो आपको तैयारी करने के लिए, याद करने के लिए जो मटेरियल है वो खुद ही बहुत ज़्यादा हो जा रहा है। और ये तो केवल पढ़ने का हुआ, इसके साथ में आपको इसको रिवाइज भी करना है। अगर आप इसको रिवाइज नहीं कर रहे हैं तो पढ़ने से फ़ायदा क्या, क्योंकि अभी आपका पेपर जो होगा वो अप्रैल में जून तक होने की संभावना है। तो अगर इतना पाँच छः महीने का, सात महीने का समय है तो आप अभी जो भी पढ़ेंगे वो भूल भी जाएंगे। तो इसलिए उसको ज़रूरी है कि समय समय पर रिवाइज भी करते रहें। तो अब ऐसे में आप खुद ही सोचिए कि ये तीन तीन ही अपने आप में काफ़ी ज़्यादा है। और उसके बाद बावजूद भी मैं अभी चूंकि तीन तीन दे रहा हूँ, पर धीरे धीरे आप लोग इसके अभ्यस्त हो जाएंगे। आप लोगों को तीन तीन फिर जब कम लगने लगेगा और आप लोग एक मैच्योर्ड हो जाएंगे इस तैयारी में कि आप लोग तीन तीन जो है बहुत आसानी से कर लेंगे, तब हम लोग इसकी संख्या बढ़ा भी देंगे। तो इससे आप बिल्कुल निश्चिंत रहें।
चलिए अगला हम लोग फिर देखते हैं कि अगला जो प्रश्न है वो है कि कुछ जगहों पर रेपिटेशन क्यों मिलता है। मतलब जैसे मान लीजिए कि हमने एक पर्यायवाची दे दिया, आँख का पर्यायवाची दे दिया, वो फिर जो है पाँच छः दिन बाद वो फिर हम आपके सामने आ जाता है कि आँख का पर्यायवाची। देखिए इसमें दरअसल एक समस्या ये है, जैसा कि मैंने आपको बताया कि हम लोग छः सात किताबों से मिला करके Notes जो कंपाइल किए हैं उससे हम लोग ये चीज़ें करा रहे हैं। अब उसमें समस्या ये आती है कि हम लोग किसी एक किताब के तो जो चीज़ें रिपीट हो रही है उसको तो हम लोग स्किप कर सकते हैं उसमें मार्क वगैरह करके, लेकिन जब यही चीज़ कई कई किताबों से होता है तो फिर उसमें ये थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। हालांकि हम लोग हर संभव कोशिश करते हैं कि ऐसी कोई भी रिपीटिशन पुनरावृत्ति वहाँ पर ना हो, परंतु फिर भी मानवीय भूल हो सकती है कि उसमें कुछ एक रिपीटिशंस दिख जाएं। दूसरी बात यह है कि यहाँ पर जो आपका पेपर होता है, पेपर में भी ये चीज़ कई कई बार रिपीट होती रहती है। तो अगर ये चीज़ रिपीट हो रही है तो आप इसको पॉजिटिवली लें, इसको निगेटिवली ना लें, पॉजिटिवली इस हिसाब से लें कि आप ये समझें कि जो चीज़ रिपीट हो रही है मतलब वो एग्जाम में भी कई कई बार पूछी गई होगी, तो इसलिए आप एक उसका रिवीजन ही समझ लीजिए कि रिवीजन हो रहा है ये, तो उसमें बहुत ज़्यादा तनाव लेने की स्थिति नहीं है। वैसे भी ये रेपिटेशन की संख्या बहुत कम है, बहुत ज़्यादा नहीं है। आपका हो सकता है कि सात आठ दिन में कोई एक चीज़ जो है उसमें रिपीट हो जाए। आठ आठ चीज़ें देते हैं उसमें आठ त्रिक चौबीस चीज़ जो है मतलब इक्कीस बाईस चीज़ आप लोगों को दी जाती है, उसमें कोई एक रिपीटेशन होने की संभावना बनती है। ये इससे मैं इनकार नहीं कर सकता हूँ, पर उसे आप मानवीय भूल समझ के और अपने लिए उसको सकारात्मक नज़रिए से देखेंगे तो आपको फ़ायदा ही पहुँचाएगा। अगला देखिए, अगला है कि पीडीएफ अगले दिन क्यों देते हैं। तो देखिए एक दो दिन हमने पीडीएफ वीडियो डालने के तुरंत बाद भी दी थी, पर मेरा ये स्ट्रेटजिकली हमने ये डिसाइड किया कि पीडीएफ हम अगले दिन देंगे। उसका दरअसल कारण ये है कि हम चाहते हैं कि आप लोग जो वीडियो देखें, जैसे ही आप उस वीडियो को देखें उसके तुरंत बाद जो है आपको मतलब सारी चीज़ें याद हो जाएंगी, थोड़ी बहुत तो आपके दिमाग में वो रहेंगी। अगर आप उसके तुरंत बाद पीडीएफ को पढ़ते हैं तो अच्छा होता है, लेकिन उससे बेहतर स्थिति ये होगी कि क्योंकि मुझे भी पता है कि ज़्यादातर लोगों की टेंडेंसी यही रहती है कि बस एक बार पढ़ लिए, देख लिया और फिर उसके बाद या तो वो पूरा वीडियो ही नहीं देखते, वो केवल सोचते हैं कि हम बस पीडीएफ से ही कर लें, और पीडीएफ पढ़ के और फिर वो एक कोने में ऐसे रखा जाती है जैसे कि पता नहीं कहाँ, मतलब अब आप लोगों के पास तो वो हालांकि सॉफ्ट कॉपी में होगा तब तो और भी ज़्यादा संभावना कम हो जाती है कि आप उसको जो है दोबारा से निकाल के देखेंगे। तो और अगर हार्ड कॉपी में भी रहता है तो भी वो एक किनारे पे पड़ी रहती है, मतलब दब जाती है कहीं पे। तो उसमें हमारा ये प्लान ऐसा है देने का कि आप जैसे आज शाम को मान लीजिए आपकी वीडियो आई, आपने ये वीडियो देखी तो आपको काफ़ी सारी चीज़ें आपके दिमाग में आ गई, आपको समझ में आ गया कि ये चीज़ जो है हम इसको ऐसे कर सकते हैं। उसके बाद अगले दिन जब आपका पीडीएफ आएगा तो आप उस पीडीएफ को देखेंगे, आपको सारी चीज़ें रिकॉल भी होंगी, कुछ एक चीज़ें जो आप भूल रहे होंगे उसको आप दोबारा करेंगे। तो ये जो दोबारा हम एक दिन लेट पीडीएफ देंगे ये दरअसल कहीं ना कहीं आपका सेकंड रिवीजन का काम करेगा। तो ये इसको आप ये ना देखिए कि पीडीएफ जो है लेट क्यों मिल रही है, बल्कि ये हमारा स्ट्रेटेजिकली डिसाइड किया हुआ है कि ये पीडीएफ देर से देने का मतलब है कि मैं आपको दूसरा रिवीजन करा रहा हूँ जब मैं पीडीएफ देता हूँ, और जो वीडियो होता है वो आपका पहला उसको रीडिंग होता है, पीडीएफ के माध्यम से दूसरा रिवीजन होता है। उसके बाद आप जब भी इसको पढ़ेंगे तो वो आपके लिए कॉम्पिटिटिव एडवांटेज बनेगा, क्योंकि ज़्यादातर लोग वो या तो वीडियो नहीं देखते पूरा या फिर जो है पीडीएफ वो अपना कैसे भी करके काम चला लेते हैं और थोड़ा बहुत वो पढ़ के एक कोने में रखा गया। तो वहाँ पर आप जितना ज़्यादा इसको पढ़ेंगे, रिवाइज करेंगे, डेली बेसिस पर आपकी तैयारी उतनी ही मजबूत होती जाएगी और बाकी जो चीज़ें भी इसमें बची रह रही हैं जैसे विशेषण विशेष, वो सब आपका तैयार हो जाएगा। मैंने जब ये दावा किया है तो मैं बहुत जिम्मेदारी से वीडियो के माध्यम से ये दावा कर रहा हूँ, तो आप मुझ पर ये विश्वास रखिए। और जो भी बाकी आपके ऐसे संशय संदेह हों उनको आप या तो ग्रुप में, टेलीग्राम ग्रुप पे, या फिर हमारे वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में उसको कमेंट कीजिए। हम लोग समय समय पर उसके लिए कुछ ना कुछ निदान अवश्य करने की कोशिश करेंगे और नहीं भी कर पाएंगे तो उसका कारण बताने की कोशिश करेंगे कि ऐसा मैं किस लिए नहीं कर पा रहा हूँ। तो चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।